नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mama and baby पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pregnancy ke dauran folic acid के बारे में। आप सबको तो पता ही होगा कि pregnancy ke dauran folic acid Lena बहुत ज़रूरी है, लेकिन आपको यह नहीं पता होगा कि क्यों लेना चाहिए, इससे क्या फ़ायदा मिलता है। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगी, ताकि यदि आप pregnancy ke dauran folic acid नहीं ले रहे हो तो लेना शुरू कर दें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यदि आप pregnancy प्लान कर रही हैं या फिर आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं तो डॉक्टर आपको फोलिक एसिड से संबंधित खाने पीने की चीज़ें बताते हैं। इसके अलावा डॉक्टर आपको फोलिक एसिड से संबंधित सप्लीमेंट्स भी देते हैं। pregnancy के पहले महीने से ही फोलिक एसिड लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि दोस्तों फोलिक एसिड लेने से समय से पहले प्रसव यानी कि प्री मैच्योर बर्थ और मिसकैरेज आदि का खतरा भी काफ़ी हद तक कम हो जाता है। गर्भवती महिलाओं के लिए फोलिक एसिड सुपर फूड से कम नहीं है। pregnancy से पहले और बाद में इसका सेवन करना बहुत ज़रूरी है। pregnancy से पहले भी और pregnancy ke dauran भी आपको फोलिक एसिड का सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए अब जान लेते हैं कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, pregnancy में फोलिक एसिड बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे गर्भ में पल रहे बच्चे में होने वाले दिल, दिमाग और किसी भी अनुवांशिक रोगों के होने की आशंका नहीं रहती है। गर्भवती महिला के शरीर में भरपूर मात्रा में फोलिक एसिड होने पर बच्चे के ब्रेन और रीढ़ की हड्डी का विकास बहुत ही अच्छी तरीके से होता है। इसके अलावा मैं आपके बात और बता दूं, यदि आप गर्भ धारण करने से एक साल पहले से फोलिक एसिड के सप्लीमेंट लेते हैं या फिर आप ऐसी चीज़ों का सेवन करते हैं जिससे कि आपको फोलिक एसिड मिल जाती है, तो इससे आपको सबसे बड़ा फ़ायदा ये मिलता है कि इससे समय से पूर्व प्रसव होने का खतरा सत्तर फीसदी तक घट जाता है और गर्भपात का जोखिम भी कम रहता है। यानी कि यदि आप pregnancy प्लान कर रही हैं तब भी आपको फोलिक एसिड का सेवन जरूर करना चाहिए। वैसे समय से पहले पैदा होने वाले बच्चों में अंगों का विकास न हो पाना, अंधापन और फेफड़े के संक्रमण का खतरा रहता है। फोलिक एसिड लेने से बच्चे में न्यूरल ट्यूब दोष नहीं पाया जाता। गर्भधारण से पहले यदि आप फोलिक एसिड लेते हैं, इससे आपका प्रजनन शक्ति बढ़ता है, साथ ही साथ आपके भ्रूण के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अब बात करते हैं कि फोलिक एसिड से भरपूर कौन-कौन से आहार होते हैं। तो एक फ्रूट है जिसका नाम है अवाकाडो, इसमें फोलिक एसिड होता है। pregnancy ke dauran महिलाओं को खूब सारे फोलिक एसिड की ज़रूरत पड़ती है, तो इसे खाना बिल्कुल भी ना भूलें। पत्तेदार सब्जियां, फलियां, साग, राजमा, साबुत अनाज और दालें, सोया से बने प्रोडक्ट, सेम विभाजन, अंडे की जर्दी, आलू, गेहूं का आटा, गोभी, चुकंदर, केले, ब्रोकली और ब्रुसेल्स के अंकुर फोलिक एसिड की मात्रा में ज़्यादा होते हैं। जिन मछलियों में तेल पाया जाए जैसे कि हेरिंग, मकरील, सालमन या सार्डिन, वह आपके बच्चे के लिए लाभदायक होती हैं। pregnancy में फोलिक एसिड और आयरन की कमी के कारण गर्भवती महिला को एनीमिया हो जाता है। इसके बाद प्लेसेंटा को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिल पाती और प्रेग्नेंट महिला को थ्रोम्बोसिस और अधिक ब्लीडिंग हो जाती है। तो आपको अपने शरीर में एनीमिया की कमी भी नहीं होने देना है। बाकी जो भी मैंने चीज़ आपको खाने के लिए बताई है, आप उन सभी को खाएंगे तो आपके शरीर में फोलिक एसिड भी जाएगा, साथ ही साथ आपके शरीर में एनीमिया की कमी भी दूर होगी। अब जानते हैं कि आपको फोलिक एसिड का सेवन कब शुरू करना चाहिए। तो pregnancy के तीसरे से चौथे हफ्ते में जन्म दोष उत्पन्न होते हैं, इसलिए इस दौरान शरीर में फोलेट होना बहुत ज़रूरी है। pregnancy के शुरुआती चरणों में बेबी के मस्तिष्क और स्पाइनल कॉर्ड का विकास होता है। अगर आप भी pregnancy प्लान कर रही हैं तो डॉक्टर गर्भधारण से पहले ही प्रीनेटल विटामिन के साथ फोलिक एसिड लेने की सलाह देंगे। तो दोस्तों, यदि आप pregnancy प्लान कर रही हैं तो आप अपने डॉक्टर से मिलकर फोलिक एसिड के सप्लीमेंट्स ले सकती हैं, फोलिक एसिड से संबंधित खाद्य पदार्थ का सेवन कर सकती हैं। और यदि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं तो फोलिक एसिड का सेवन करना शुरू कर दें और अपने डॉक्टर के संपर्क में ज़रूर रहें, क्योंकि आपके शरीर में कोई भी कमी होती है तो आपके डॉक्टर को पता चल जाता है और वो उस हिसाब से आपका ट्रीटमेंट करते हैं। तो अपने डॉक्टर के संपर्क में ज़रूर रहिए। बाकी आई थिंक कि आपको ये वीडियो पसंद आ गया होगा, आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते।